हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है, सभी को जोहार, जय हिंद। आज इस वीडियो में मैं आपके कुछ पॉइंट्स को क्लियर करने वाला हूं। सबसे पहले मैं यहाँ बता देता हूं कि Jharkhand Police चार्ट 2015 से रिलेटेड मैं बात करूंगा। इसमें बहुत सारे छात्र परेशान हो जाते हैं, अगर एक दो दिन अपडेट नहीं मिलता है तो काफ़ी मैसेजेस कॉल्स आने लगते हैं। मेरी भी कुछ निजी समस्याएँ हो जाती है जिसके कारण मैं अपडेट नहीं कर पाता हूँ आपको। जैसे ये कटिंग आप लोग देखिएगा, ये दो तीन दिन पहले का है, लेकिन अपडेट नहीं कर पा रहा था क्योंकि मैं निजी कारणों से बाहर था और अभी भी बाहर हूँ, बाहर से ही वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि आपको अपडेट करना बहुत ज़रूरी है और अपडेट रहना भी आप लोगों को बहुत ज़रूरी है क्योंकि एक ऐसा समय अभी है कि आपका ज़रूरत कभी भी पड़ सकता है। दूसरा नंबर यहाँ है कि केस अपडेट जो आप लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि केस अपडेट क्या है अभी, तो उसके बारे में यहाँ पे चर्चा करूँगा। तीसरा जो है बैकलॉग से रिलेटेड चर्चा करने वाला हूँ, jssc के बारे में कुछ बताने वाला हूँ और भी कुछ रीजंस हैं और कारण हैं जो इस वैकेंसी से संबंधित है, तो उसको बारे उसके बारे में मैं यहाँ पे चर्चा करने वाला हूँ। सबसे पहले एक चीज़ यहाँ देखिएगा कि हाई कोर्ट के अधिवक्ता ने कहा है कि इस तरह का एक मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है और ये मामला जो सुप्रीम कोर्ट में लंबित है ये Jharkhand Police चार्ट 2015 की बात की जा रही है, जो केसेस आपके वहाँ पे ऑलरेडी चल रहे हैं। तो आपका केस का इफ़ेक्ट जो हमारे झारखंड हाई कोर्ट है वहाँ तक है। इफ़ेक्ट क्या होना भी चाहिए कि अगर सुप्रीम है, अगर वहाँ केस आपका चल रहा है तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ के जजमेंट पे कितने छात्रों का भविष्य टिका हुआ है और किस तरह से निर्णय आपको वहाँ बेहतर ढंग से लेकर आना है ताकि आपका फ़ायदा तो हो ही और इस झारखंड सरकार में इस jssc के तरफ से जो सताए जा रहे हैं उन सभी छात्रों का फ़ायदा हो सके। इसलिए मैं बार-बार यही बोलता हूँ कि केस को जितना आपका एक मकसद होना चाहिए और एक मिसाल पेश हो जाएगा अगर Jharkhand Police चार्ट 2015 से रिलेटेड जो केसेस चल रहे हैं उस पर अगर छात्रों की जीत हो जाती है, इसमें बहुत सारे छात्र लाभान्वित भी होंगे और आने वाले टाइम में भी होंगे। और अभी प्रेजेंट टाइम में बहुत ऐसे केसेस हैं, दो केसेस को मैंने आपको बता चुका हूँ, मैंने आपको बता दिया है कि सीधा जो हवाला आपके केस का दिया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में केस लंबित हैं। तो इस केस से जो है काफ़ी छात्र प्रभावित होने वाले हैं या बहुत सारे छात्रों का भविष्य भी बनने वाला है। दूसरी चीज़ यहाँ केस अपडेट के बारे में आप सभी छात्र पूछ रहे थे, तो केस अपडेट देखिए आपका 20 तारीख का जो है वो डेट लग गया है और जिस तरह छात्रों के द्वारा बताया जा रहा है कि इस डेट को काफ़ी संभावनाएं हैं क्योंकि ये जो ऑफिस रिपोर्ट होता है, ऑफिस रिपोर्ट यहाँ पे शो नहीं करता था और ऑफिस रिपोर्ट यहाँ पे शो कर दिया गया है और उसके बाद जो है ये डेट यहाँ पे शो कर रहे हैं और ये बताया जा रहा है कि इस डेट को लगभग लगभग संभावना ये है कि प्रोसेस आगे बढ़ेगा। और मैं भी इसके बारे में पता करने का कोशिश किया हूँ और इससे यही पता चल रहा है कि 20 तारीख को आ, कुछ प्रोसेस जो है आगे बढ़ेंगे। ये केस स्टेटस जो है मैंने यहाँ जितेंद्र शर्मा जितेंद्र शर्मा का खोल रखा है और आप भी जाके वहाँ पे केस स्टेटस में चेक कर सकते हैं कि ऑफिस रिपोर्ट में जाने के बाद ये चीज़ें यहाँ पे आपको शो करेगी जो पहले शो नहीं कर रहा था। और ये शो करने का मतलब ये है कि प्रोसेस आगे चल गया है और आगे हो सकता है 20 तारीख को संभावना यही है। परसेंटेज की बात बोलूँ तो।
काफ़ी संभावनाएँ हैं, आप लोग तो जान ही रहे हैं और कोर्ट का मामला है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी किसी का नहीं दिया जा सकता है, लेकिन संभावनाएँ हैं कि हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से बातें चल रही है अभी बहुत हद तक जो है इस मैटर पे आगे चर्चाएँ होगी। केस अपडेट आपको मिल गया। तीसरा नंबर जो है, मैं यहाँ पे आरटीआई से रिलेटेड कुछ अपडेट आपको देने वाला हूँ। कुछ अपडेट मतलब ये है कि महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक का कार्यालय झारखंड रांची, ये थोड़ा पुराना अपडेट है, 2020 का आरटीआई है, लेकिन इसको यहाँ पे लाने का सिर्फ मकसद ये है कि आपको बता पाना कि इसमें जो है अपडेट जो है आप खुद से निकाल के देख सकते हैं। इसमें आप देखिएगा, पहला में विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार पंद्रह में अंतिम रूप से आयोग द्वारा कुल पाँच हज़ार दो सौ सैंतीस अभ्यर्थियों की नियुक्ति हेतु अनुशंसा प्राप्त हुई। तो अनुशंसा मतलब मैं यही कहूँगा कि पाँच हज़ार दो सौ सैंतीस जो है वो पोस्ट जो है ये ज्वाइनिंग लेटर इशू यहाँ पे किया गया आयोग के द्वारा, जिस तरह इन्होंने आरटीआई में बता के रखा है। आरटीआई पे मैं जोर इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि आरटीआई पे आप क्लेम कर सकते हैं, केसेस कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा जो है वो है अनुशंसा के पश्चात कुल चार हज़ार आठ सौ तैंतालीस, ये नंबर थोड़ा मैंने यहाँ पे बताने का कोशिश किया था पिछला वीडियो में। चार हज़ार आठ सौ तैंतालीस अभ्यर्थियों के द्वारा संशोधित जो है वो यहाँ पे रिजल्ट यहाँ पे दिया गया, मतलब रिजल्ट मैं बोलूँ को इतना लड़का जो है वो ज्वाइन किए थे, द्वारा योगदान दिया गया, सॉरी यहाँ पे देखिए क्लियर लिखा हुआ है, योगदान दिया गया था। तो इसके बीच में जो अनुशंसित और योगदान देने वाले विद्यार्थी जितने थे, इसके बीच में जितने भी सीट खाली हैं, इसका अपडेट मैं आपको दे चुका हूँ। वैसे भी अब यहाँ माइनस करके देख सकते हैं। इन सीटों का क्या, इन सीटों को jssc और सरकार को बिना कोई केस का ऐसे ही भर देना चाहिए था। मैं बार-बार अपने वीडियो में इस बात का चर्चा करता हूँ कि लगभग लगभग 400 सीट जो है वो तो नॉन ज्वाइनिंग वाला है, और नॉन ज्वाइनिंग वाला में साफ तौर पर रूल है कि अगर ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पे मेरिट को कम करते हुए अन्य विद्यार्थियों को बुलाया जाए, लेकिन ऐसा आयोग किया नहीं। इसलिए मैं बार-बार बोलता हूँ कि हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि केस जीतना लगभग लगभग वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में तय है। तो एक पॉइंट तो यहाँ पे आपका हो गया। इसको इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है, ये इस तरह के वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे मतलब है कि आरटीआई आप लोग देखिए, जिस पे आप लोग विश्वास करते हैं, उस पे साफ तौर पर अगर आयोग लिखा है तो इसकी सत्यता की पुष्टि आयोग अगर कर रहा है तो आप लोग ये नहीं बोल सकते कि ये डाटा कहीं बाहर का है या इसकी जो पुष्टि आयोग अब नहीं करेगा कि कितना ज्वाइनिंग कराएं कितना नहीं कराएं। देखिए, आयोग अगर जवाब दिया है तो उसकी पुष्टि भी आयोग ही करेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि 2017 में जो है, 2017-18 मान लीजिए, 18 में ज्वाइनिंग किया गया, करवाया गया छात्रों को, और ये आरटीआई जो है 2020 का है, तो ये भी नहीं कहा जा सकता jssc की तरफ से कि 2020 में हम ज्वाइनिंग करा दिए हैं, 2020 के बाद हम ज्वाइनिंग कराएं, ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि ये लंबे अंतराल के बाद आरटीआई लगा गया है, जो एक काफ़ी सुंदर पहल था, जिनका भी ये आरटीआई है, बहुत काम का चीज़ है, इसको संभाल के रखना छात्रों की और जिम्मेदारी भी होगी, क्योंकि ये बहुत काम आने वाले हैं। मैं साफ तौर पर बोलूँ, सबसे पहला काम तो यह है कि एक प्रूफ के तौर पर आ जाएगा कि इतने स्टूडेंटों के जो हैं वो सीट खाली यहाँ पे हैं।
संभावनाओं पे गौर करूँ तो अभी एक चीज़ बताने का कोशिश यहाँ पे करूँगा मैं कि आरटीआई जो है आरटीआई जो है ये एक प्रूफ है खुद पे कि आपने जो है वो कबूल किया है कि इतना सीट जो है खाली है और 2020 का आरटीआई है तो इसमें और भी आ, कोई दांव पेच आपको नहीं करना है, इसको संभाल के रखनी है, अपने वकीलों से चर्चा करने की ज़रूरत यहाँ पे है। वैसे मैं बात कर रहा हूँ इस मामले में और जैसे ही कुछ पता चलता है आ, मैं आपको अपडेट कर दूँगा। jssc जो है उसका क्या अपडेट है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगा, क्योंकि वो वीडियो जो है ऑलरेडी मैं शूट कर चुका हूँ। उसके लिए जो है आ, मैं मुझे जैसे ही टाइम मिलेगा मैं उसको लाइव कर दूंगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। लेकिन jssc जो है कुछ गोल गोल यहाँ पे जवाब देने का प्रयास कर रहा है। क्या जवाब देने का प्रयास कर रहा है ये मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। वो वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो गया होगा या हो जाएगा, जैसे ही लाइव होगा आप लोग देख सकते हैं उसको। और जितने भी यहाँ चीज़ें थी मैंने आपको क्लियर कर दिया। सबसे पहले यहाँ पे डेट जो है वो बीस बीस तारीख का लगा है। बीस तारीख को संभावना ये है कि आपके केस की सुनवाई होगी। दूसरा नंबर यहाँ पे जो है वो दस नवंबर का डेट, जो ये डेट था इसके बारे में आपको नहीं जानना है। इस मैटर में आपको यही जानना है कि आपके केस का हवाला यहाँ पे लगभग हाई कोर्ट में जो केस है वहाँ पे दिया जा रहा है, जो सेम मैटर संबंधित मैटर से है। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसका अपडेट आप लोगों को देना था। आरटीआई वाला 2020 वाला है, इसमें खुद jssc अगर कबूल कर रहा है तो श्योर रहिए कि आपके रिजल्ट आएंगे ही आएंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इस चीज़ को यहाँ पे jssc को नकारेगा। क्योंकि सीधा तौर पर मैं बार बार आपको बता चुका हूँ कि ये रूल है कि अगर नॉन ज्वाइनिंग वाला है तो वहाँ पे उसको ज्वाइनिंग लेटर को खारिज करते हुए और जितने छात्र बच गए हैं उसको मेरिट के आधार पे मेरिट कम करते हुए छात्रों को बुलाया जाए और उन नए छात्रों को ज्वाइनिंग कराया जाए जो छात्र ज्वाइनिंग लेटर लेके ज्वाइनिंग नहीं किए हैं, ठीक है। और वैसे सीटों की संख्या यहाँ पे मैं बोलूँ तो साढ़े तीन सौ से चार सौ के आसपास है, तो इतना सीटों पे हंड्रेड परसेंट श्योर है कि जीत होगी। उसके बाद अन्य जो आ, मांगे हैं, जैसे मैं क्षितिज आरक्षण फीमेल सीट की बात करूं तो इस पे भी पक्ष काफ़ी मजबूत है। इसका सबूत भी मैंने आपको दिया है कि किस तरह से अन्य स्टेट में जो है वो रूल हैं, तो इसलिए आप लोग निश्चित रहिए। और अगर रिजल्ट आएगा तो चौबीस सौ अस्सी सीट जो है आपको मिलने वाले हैं और ये काफ़ी बड़ा नंबर है। इतने वैकेंसीज जो है अब नहीं आने वाला है झारखंड में, और इतने सीटों पे जो है वो आपको यहाँ पे फिर से सेकंड लिस्ट के तौर पर आपको यहाँ पे रिजल्ट मिलेगा। इस बात में एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया था कि यहाँ पे जो है बैकलॉग सीट की यहाँ पे बात की जा रही थी और बैकलॉग में जिस तरह से आपको वैकेंसी में ग्यारह सौ बीस सीट का दावा किया जा रहा है, तो jssc ना कहीं ना कहीं गलती यहाँ पे कर रही है, क्योंकि बैकलॉग सीट यहाँ जो शो कर रहा है ये भी गलत है। अगर सेकंड लिस्ट नहीं दिया गया Jharkhand Police चार दो हज़ार पंद्रह में, तो उस हिसाब से बैकलॉग सीट की संख्या यहाँ पे चौबीस सौ अस्सी होना चाहिए था, या मान के चलिए मोटा मोटी पच्चीस सौ होना चाहिए था बैकलॉग सीट में। लेकिन ऐसा अगर नहीं है तो कुछ ना कुछ झोल है और इसके बारे में मैं अपडेट आपको बहुत जल्द दे दूंगा कि क्या झोल है क्या नहीं है, आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने का प्रयास यहाँ अवश्य करूँगा, ठीक है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट इस वीडियो में यही था कि केस अपडेट जो है वो 20 तारीख का डेट लगा है और संभावना यही है कि इस डेट पे जितेंद्र शर्मा केस को कुछ ना कुछ स्टेप यहाँ पे आगे बढ़ेंगे। इस चैनल पे अगर नहीं हो तो चलो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। इस तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलता रहता है। आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद।